नमस्ते दोस्तों, हमारे YouTube चैनल Bollywood Talkies में आपका स्वागत है। अगर आप नए हैं तो प्लीज अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। अभिनेत्री Simrat Kaur. Simrat Kaur नाम से प्रसिद्ध अभिनेत्री Simrat Kaur रंधावा की जीवन बायोग्राफी के बारे में हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। Simrat Kaur के परिवार व शिक्षा और फिल्म के करियर के बारे में बात करेंगे। Simrat Kaur एक पंजाबी भारतीय अभिनेत्री है, जिन्होंने फिल्मों के साथ म्यूजिक वीडियो में भी काम किया है। Actress Simrat Kaur एक भारतीय अभिनेत्री और मॉडल हैं। सिमरत मुख्य रूप से तेलुगु और हिंदी फिल्मों में काम करती है। Simrat Kaur का जन्म 6 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे को भारत के पंजाब राज्य के अमृतसर शहर में हुआ था। Simrat Kaur ने अपने करियर की शुरुआत कैडबरी के विज्ञापन में एक छोटी सी भूमिका से की थी। Simrat Kaur ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत 2017 में आई ऋषि की तेलुगु फिल्म रोमांटिक ड्रामा प्रेमतो मी कार्तिक से की थी, परंतु सर्वाधिक प्रसिद्धि 2020 में आई तेलुगु फिल्म डर्टी हरी से मिली। 2023 में सिमरत गदर 2 मूवी में नजर आई और इनका नाम है मुस्कान। सिमरत की हाइट 5 फीट 6 इंच 170 सेंटीमीटर है। अभिनेत्री Simrat Kaur ने कई म्यूजिक वीडियो में भी काम किया है। Simrat Kaur के सोशल मीडिया फॉलोअर्स है। Simrat Kaur का जन्म और पालन पोषण मुंबई में पंजाबी परिवार में हुआ था। सिमरत के पिता का नाम ज्ञात नहीं, इनकी माता का नाम रंजीत कौर रंधावा है। सिमरत की बहन का नाम अमृत कौर है। अभिनेत्री Simrat Kaur की शुरुआती पढ़ाई के बारे में अभी कोई जानकारी नहीं, किंतु सिमरत ने मुंबई के Don Bosco Institute of Technology college से B dot S C computer science की डिग्री प्राप्त की है। Simrat Kaur रिलेशनशिप के बारे में हमें पता नहीं और यह उनकी निजी जिंदगी है। बस हम इतना बताना चाहते हैं कि सिमरत का विवाह अभी नहीं हुआ है। Actress Simrat Kaur ने अपने करियर की शुरुआत कैडबरी के विज्ञापन में एक छोटी सी भूमिका से की थी। Simrat Kaur ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत 2017 में आई ऋषि की तेलुगु फिल्म रोमांटिक ड्रामा प्रेमतो मी कार्तिक से की थी। उसके बाद 2018 में सिमरत को दो फिल्में मिली, परिचयम और सोनी। सिमरत ने अपने हिंदी करियर की, की शुरुआत 2018 की सोनी फिल्म से की थी।
2020 में आई तेलुगु फिल्म डर्टी हरी से सिमरत को सर्वाधिक प्रसिद्धि मिली। उसके बाद उन्हें 2022 में आई नागार्जुन और नागा चैतन्य की तेलुगु फिल्म बंगाराजू में केमियो रोल मिला। सिमरत 2023 के फिल्म गदर 2 में मुख्य किरदार में है। फिल्म में सिमरत के अलावा सनी देओल, अमीषा पटेल और उत्कर्ष शर्मा भी है। गदर 2 मूवी को 11 अगस्त 2023 को हिंदी भाषा में रिलीज किया गया है। Simrat Kaur ने पहला म्यूजिक वीडियो 2019 में किया। म्यूजिक वीडियो का नाम बुर्ज खलीफा था। म्यूजिक को हिम्मत संधू ने गया था। उसके बाद 2020 के एक और म्यूजिक वीडियो किया लारा लप्पा नाम से। इस म्यूजिक को भी हिम्मत संधू ने गया था। उसके बाद में 2021 में तेरे बिन जिंदगी म्यूजिक वीडियो में दिखाई दी। इस म्यूजिक को मीका सिंह द्वारा गया है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें comment करके ज़रूर बताएं और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। अभी के लिए बस इतना ही दोस्तों, हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।